CTET, TET या शिक्षक पात्रता परीक्षांचा तसेच इतर कॉम्पिटेटिव्ह एक्झामचा अभ्यास करणाऱ्या सर्वांचे आपल्या Success Mission या चॅनलवर स्वागत आहे. तर या चॅनलला अजून तुम्ही सबस्क्राईब केलं नसेल तर नक्की करा. या चॅनलमधून आपण CTET, TET तसेच इतर ज्या स्पर्धा परीक्षा आहेत, कॉम्पिटेटिव्ह एक्झाम आहेत, त्यासंबंधीचं माहिती तसेच त्याचा पूर्ण अभ्यासक्रम आपण त्याची तयारी या चॅनलमार्फत करून घेत आहोत. तर नक्कीच तुम्ही या चॅनलला सबस्क्राईब करा, म्हणजे तुम्हाला या चॅनलवर टाकत असलेले सर्व व्हिडिओज तुम्हाला लगेच मिळत जातील. तर आज आपण CTETसाठी, TETसाठी किंवा इतर स्पर्धा परीक्षांमध्ये जे गणित आहे, अनिवार्य गणित जे आहे त्याचा एक काही प्रश्न अभ्यासणार आहोत की जे मागील वर्षी आलेले आहेत आणि यापुढे येत असतात. तर असे काही सोडवलेले प्रश्न आपण आज अभ्यासणार आहोत. आता इथं पहिला प्रश्न दिला आहे, two upon three plus four upon five is, म्हणजे आपल्याला हे सोडवायचं आहे two upon three plus four upon five याचा ॲन्सर काय आहे. तर आता हे उदाहरण असं सोडवता येईल, two upon three plus four upon five equal to, आता फाईव्ह आणि थ्रीचा एल सी एम लसावी काय येईल तर पन फिफ्टीन येईल, थ्री फाईव्ह जा फिफ्टीन. तसं मल्टिप्लिकेशन केलं तरी चालतं लसावी त्याचा म एल सी एम काढण्यासाठी, आणि क्रॉस मल्टिप्लिकेशन करायचं म्हणजे तिरपा गुणाकार करायचा, फाईव्ह टू जा टेन प्लस फोर थ्री जा ट्वेल्व म्हणजे ten plus twelve upon fifteen equal to twenty two upon fifteen. आता ट्वेंटी टू अपॉन फिफ्टीन याचं डिव्हिजन फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन आणि त्याचा बाकी राहते रिमाइंडर राहतो सेवन आणि त्याचा बेस जो आहे तो तसाच ठेवायचा फिफ्टीन. तर असं त्याचं आपण फ्रॅ-, याच्यामध्ये मिक्स फ्रॅक्शनमध्ये आपण ते करून घेतो. तर one up one seven upon fifteen हे याचं ॲन्सर आहे. तर हे तिसरं जे आहे ते ॲन्सर आहे. तर असे उदाहरणं येत असतात, तर हे सोडवायची पद्धत आहे. त्यानंतर, अ, सेकंड एक्झाम्पलमध्ये for the given shapes which of one of the following statements is not correct. दिए गए आकारों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन ठीक नहीं है? तर हे जे आकार दिलेले आहेत त्या आकारामध्ये खाली जे स्टेटमेंट्स दिलेले आहेत म्हणजे वाक्य दिलेले आहेत त्यातलं कोणतं चुकीचं आहे? तर इथं ऑल आर पॅरलेलोग्राम्स, सभी समांतर चतुर्भुज है. One of them is not a parallelogram, इनमें से एक समांतर चतुर्भुज नहीं है. Two of them are rhombus, इनमें से एक सम चतुर्भुज है. Two of them are rectangles, इनमें से, आ, से एक आयत है, दो आयत है. तो इसमें कौन सा गलत है, कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है ये चारों के बारे में? तर याचं ॲन्सर काय येईल? तर ह्या ज्या फिगर्स आपण पाहिल्या तर याच्यामध्ये हे सर्व पॅरलेलोग्राम्स आहेतच, पण one of them is not a parallelogram हे बरोबर नाही, कारण, अ, इथं, अ, स-, सर्वच पॅरलेलोग्राम आहेत. त्यामुळं सेकंड जे आहे ते ॲन्सर आहे की one of them is not a parallelogram, इनमें से एक समांतर चतुर्भुज नहीं है, तर हे चुकीचं आहे कारण ऑल फोर आर पॅरलेलोग्राम. त्याचा ॲन्सर काय आहे? Answer 2, all are parallelogram, one of them is not a parallelogram हे चुकीचं आहे स्टेटमेंट, म्हणून ते तेच उत्तर आहे सेकंड. नंतर थर्ड जे आहे, which one of the following represent the number eleven thousand eleven hundred eleven, निम्नलिखित में से कौन सा ग्यारह हजार ग्यारह सौ ग्यारह संख्या का प्रतिनिधित्व करता है? तर याच्यामध्ये पहा, फर्स्ट ते वन लॅक इलेवन थाउजंड आहे, दुसरं जे आहे twelve thousand eleven, twelve thousand one hundred eleven आहे, अ, तिसरं तर खूप चुकीचं आहे आणि चौथंसुद्धा रोमनमध्ये चुकीचं आहे. तर याच्यामध्ये जो सेकंड ऑप्शन आहे तो त्यांनी मिसप्रिंट झालेला आहे, उत्तर सेकंड आहे त्याचं, तिथं वन पाहिजे होता टूच्या जागी, eleven thousand one hundred eleven. तर याचं उत्तर सेकंड आहे पण तिथं प्रिंटिंग मिस्टेक झालेली आहे, printing mistake in option two, one eleven thousand one hundred eleven असं लिहि-, लिहितात, म्हणजे हे करेक्ट ॲन्सर आहे. तर प्रिंटिंग मिस्टेकमुळं झालं तर ते सर्वांनाच मार्क दिले जातात. नंतर पुढचा जो आहे, The points A and B represent numbers on a number line as shown below. The distance between the points A and B is. बिंदु ए और बिंदु बी नीचे दिखाई गई नंबर संख्या पर संख्याओं का प्रतिनिधित्व करते हैं। बिंदु ए और बी के बीच की दूरी है। तो बिंदु ए और बी के बीच की दूरी हमें ढूंढनी है। Point A and point B distance find करायचं आहे. तर याच्यामध्ये पहा ट्वेंटी फाईव्ह थाउजंड दिला आहे, त्यानंतर थर्टी नाईन थाउजंड दिला आहे, सिक्स्टी वन थाउजंड दिला आहे. तर ट्वेंटी फाईव्ह थाउजंड आणि थर्टी नाईन थाउजंड याच्यामध्ये डिस्टन्स किती आहे? तर ते डिस्टन्स जे आहे ते आहे फोर्टीन थाउजंड आहे. थर्टी नाईन थाउजंड आणि ट्वेंटी फाईव्ह थाउजंडमधलं डिस्टन्स आहे फोर्टीन थाउजंड. आणि त्याच्यामध्ये किती पॉईंट्स आहेत, किती इंटरवल्स आहेत, तर ते आपण जर मोजले डॉट तर त्याच्यामध्ये इंटरवल आहेत सेवन आहेत, टोटल इंटरवल्स त्यात सेवन आहे. तर त्याला आपण जर डिवाईड केलं fourteen thousand divide by seven तर टू थाउजंड युनिट्स येतात. म्हणजे प्रत्येक दोन पॉईंट्समधलं अंतर किती आहे, टू थाउजंड युनिट्स आहेत. तर आता ए आणि बीमधलं काउंट करायचं, ए आणि बीमधलं किती डॉट्स आहेत तर ते आपण काउंट केलं तर ते इलेवन आहेत. तर ए आणि बीमधले इलेवन तिथं इंटरवल्स आहेत, तर त्याला आपण इलेवननी मल्टिप्लाय करायचं. एक इंटरवल म्हणजे टू थाउजंड युनिट्स, म्हणजे eleven into two thousand twenty two thousand units. तर याचा ॲन्सर आहे ट्वेंटी टू थाउजंड युनिट्स, म्हणजे चौथं जे आहे ते ॲन्सर आहे. त्यानंतर हे जे उदाहरण आहे, how many packets of one upon sixteen K G sugar can be made from three into one upon four K G of sugar. हे three up one upon four K G चीनी से वन अपॉन सिक्सटीन के जी चीनी के कितने पैकेट बनाए जा सकते हैं? तो टोटल चीनी कितना है, three K G and one one upon four, one upon four यानी दो सौ पचास ग्राम। तो three K G and two hundred fifty gram चीनी है, तो उसमें एक पैकेट में वन अपॉन सिक्सटीन के जी चीनी भरनी है। तो ऐसे कितने पैकेट बन, बनाए जा सकते हैं? तो क्या करना पड़ेगा कि टोटल शुगर डिवाइड बाय इतना एक पैकेट में वन अपॉन सिक्सटीन के जी उसको डिवाइड करना पड़ेगा, three upon three one upon four divide by one upon sixteen, तो आप तो पैकेट की संख्या मिल जाएगी। टोटल चीनी वेट कितना है, total weight of sugar three one upon four, तो इसको मल्टीप्लाई किया three into four twelve, twelve plus one thirteen, thirteen by four K G. तर मिक्स फ्रॅक्शनचा आपण फ्रॅक्शन करून घेतला, फोर थ्री जा twelve, twelve plus one thirteen upon four K G. आणि one packet, one packet equal to one upon sixteen K G. So total package equal to thirteen upon four divide by one upon sixteen.
तर वन अपॉन सिक्स्टीन वरती आल्यावर काय होईल, सिक्स्टीन अपॉन वन. तर याला आपण फोर फोर जा सिक्स्टीन, थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू, तो फिफ्टी टू पैकेट्स तैयार हो, तैयार हो जाएंगे. Fifty two is the answer. त्यानंतर Harish started his journey at eighteen forty and finish at twenty two twenty. The time taken in completing the journey is. Harish ने अठारह बज के चालीस बजे अपनी यात्रा शुरू की और बाईस बज के बीस बजे समाप्त की. यात्रा पूरा करने के लिए लिया गया समय है. तो अभी ये ट्वेंटी फोर आवर का क्लॉक है, ट्वेंटी फोर आवर क्लॉक. तो एटीन फोर्टी मीन्स सिक्स बज के चालीस मिनट शाम के, और बाईस बीस मीन्स शाम के दस बज के बीस मिनट. तो टोटल कितना टाइम लगा उसको, तो अभी ये माइनस करना पड़ेगा, twenty two twenty minus eighteen forty, इसको माइनस करना पड़ेगा तो आपको टोटल टाइम पता चलेगा. तो अभी इसको माइनस किया तो अभी ट्वेंटी माइनस फोर्टी नहीं कर सकते, तो एक हमें बोरो करना पड़ेगा, उधर से उधार लेना पड़ेगा. तो यहाँ टाइम में हम जब एक उधार लेते हैं तो उसका सिक्सटी मिनट्स आ जाता है. तो twenty minutes plus sixty minutes means eighty minutes हो गए. तो एटी माइनस फोर्टी, फोर्टी, तो फोर्टी मिनट हो गए. और इधर इक्कीस हो गए, इक्कीस माइनस अठारह थ्री हो गए. तो थ्री आवर्स फोर्टी मिनट्स, तो तीन घंटे फोर्टी मिनट्स लग जाएंगे. उसका आंसर है, और इसका आंसर आ गया पहला वाला थ्री घंटे फोर्टी मिनट्स. बाद में a bucket of capacity two thousand M L is to be filled by using containers measuring two hundred M L and three hundred M L. Which one of the following combinations of containers is not correct for filling the bucket completely by the containers of two hundred M L and three hundred M L respectively? Two hundred M L और थ्री हंड्रेड एम एल माप वाले बर्तनों का उपयोग कर दो हज़ार एम एल आयतन की एक बाल्टी भरनी है. दो टू हंड्रेड एम एल और थ्री हंड्रेड एम एल के बर्तनों द्वारा क्रमशः बाल्टी भरने के लिए बर्तनों के निम्नलिखित संयोजनों में से कौन सा सही नहीं है? तो हमें एक बाल्टी भरनी है टू थाउजेंड एम एल की, उसका ये पूरा कंटेनर कैपेसिटी है और हमारे पास दो बर्तन है 200 एम एल के और 300 एम एल के, तो हम, हमें वो यूज़ करके बाल्टी भरनी है। तो ऐसा कौन सा कॉम्बिनेशन नहीं है कि जो इससे ये बाल्टी नहीं भरी जा सकती। तो यहाँ पे दिया है one six four four seven two six three, यानी, अ, पहला जो है one two hundred M L का और six three hundred M L के, दूसरा four two hundred M L के, फोर थ्री हंड्रेड एम एल के, तीसरा seven two hundred M L, two three hundred M L, चौथा है six two hundred M L और तीन थ्री हंड्रेड एम एल। तो ऐसे वक्त क्या करना है, हमें एक एक की जांच करनी है, आ, एक एक चेक करना है। तो पहला जो है एक और छः, तो एक दो सौ एम एल, पहला एक दो सौ एम एल का दो सौ हो जाएगा और छः तीन सौ एम एल का अठारह सौ हो जाएगा। तो total is two hundred, two thousand M L. So first is correct. दूसरा जो है four two hundred M L और four three hundred M L, eight hundred and twelve hundred, तो ये भी बराबर है टू थाउजेंड एम एल। तीसरा है seven into two hundred fourteen hundred और two into three hundred six hundred, तो ये भी टू थाउजेंड एम एल हो जाता है। चौथा जो है वो, अ, six into two hundred twelve hundred, three into three hundred nine hundred, तो ये ज़्यादा हो जाता है। तो जो चौथा है वो इससे बाल्टी नहीं भरी जा सकती है, ज़्यादा हो जाएगा। तो चौथा जो है वो आंसर है। बाद में अभी which one of the following is the best approximation of seven point one into three point eighty five upon nine point zero nine. निम्नलिखित में से seven point one into three point eighty five upon nine point zero nine का सबसे अच्छा अनुमान कौन सा है? तो इसमें हमें अप्रोक्सीमेशन करना है, यानी उसके निकट की वैल्यू हमें डिसाइड करनी है। तो अभी सेवन पॉइंट वन की नियर बाय वैल्यू कौन सी है, सेवन है कि एट है, तो सेवन है। थ्री पॉइंट एटी फाइव की नियर बाय कौन सी है, थ्री है कि फोर है, तो फोर है। और नाइन पॉइंट जीरो नाइन की निकट कौन सी है, नाइन या टेन, तो नाइन है। तो seven multiply by four upon nine, ये जो है वो आंसर है। तो आंसर क्या है, टू है, seven multiply by four upon nine. अभी जो दिया है यहाँ पे एक ग्रिड दिया है, तो इस ग्रिड में क्या है, if one small square in the grid is of area four square units, what is the perimeter of the rectangle drawn on the grid. तो ये जो डार्क किया है वहाँ का हमें एरिया पेरीमीटर निकालना है।
यदि ग्रिड में एक छोटा वर्ग चार वर्ग इकाइयों का है तो ग्रिड पर बनाए गए आयत का परिमाप क्या है? तो ये ग्रिड जो दिया है उसमें जो शेडेड पोर्शन है उसमें जो स्क्वायर दिए हैं तो वो स्क्वायर के एरिया क्या है, फोर वर्ग है, फोर स्क्वायर है। तो इसका हमें परिमाप निकालना है, परिमिति निकालना है। तो अभी एक जो है इसका फोर वर्ग है तो उसका साइड क्या आएगा, स्क्वायर का एरिया अगर फोर स्क्वायर सेंटीमीटर है तो इसका साइड आएगा टू, क्योंकि area of square is side square, तो फोर का स्क्वायर रूट टू आ जाएगा। तो साइड निकाल लिया हमने, तो जो स्मॉल स्क्वायर है उसका साइड आ गया टू सेंटीमीटर। तो लेंथ क्या आ जाएगा, वो जो शेडेड पोर्शन है उसका लेंथ आ जाएगा, जो लंबा है उसका आ जाएगा फोर है उसमें, तो फोर इंटू टू एट आ जाएगा, तो लंबाई आ गई एट सेंटीमीटर। अभी ब्रेड जो है वो ब्रेड टू है, तो टू इंटू टू फोर, वहाँ दो आयत है इसके लंब चौड़ाई में यानी ब्रेड्थ में, तो हो जाएगा चार आ जाएगा। तो पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या है, रेक्टेंगल का पेरीमीटर, आयतन का परिमाप का फॉर्मूला है two into L plus B, तो two into eight plus four, two into twelve equal to twenty four units. तो ट्वेंटी फोर यूनिट्स, ट्वेंटी फोर इकाइयाँ, ये उसका आंसर है। बाद में a child score seventy five marks in each of the following subjects, each of the five subjects, what is the median marks obtained by the child. एक बच्चे ने पांच विषयों में से प्रत्येक में पचहत्तर अंक प्राप्त किए, बच्चे द्वारा प्राप्त अंकों की मध्यिका क्या है। मध्यिका यानी जो बीच का अंक है उसको मध्यिका कहते हैं। तो उसको पांचों सब्जेक्ट में पचहत्तर मार्क आए हैं, सेवेंटी फाइव मार्क्स आए हैं। तो इसका मीडियन क्या आएगा, मध्यिका क्या आएगी उसका, यानी सेंटर पॉइंट निकालना है। तो हम अभी पांचों सब्जेक्ट के मार्क लिख लेंगे सेवेंटी फाइव सेवेंटी फाइव ऐसे पांच बार। तो इसमें बीच का जो है वो भी सेवेंटी फाइव है, इसलिए मीडियन भी क्या आ जाएगा, सेवेंटी फाइव आ जाएगा। तो इसका आंसर जो है सेवेंटी फाइव। बाद में ये जो है which one of the following can be folded to form the given solid. दिए गए ठोस को निम्न में से किसको मोड़कर बनाया जा सकता है। तो ये जो दिया है ऊपर का जो, उसको कैसे बनाएंगे, कौन सा इसमें से बन सकता है। तो इसमें जो है वो सेकंड हम ऑब्जर्व करेंगे अच्छे से, उसको निरीक्षण करेंगे तो पता चलता है कि सेकंड जो है उसको मोड़ के हम ये ऊपर वाला फिगर बना सकते हैं या उसको ये जो है मॉडल बना सकते हैं। तो आंसर टू है इसका। तो ऐसे क्वेश्चन में थोड़ा हमें ऑब्जर्वेशन करना पड़ता है, उसके बाद ही हम आंसर लिख सकते हैं। अभी दिया है ये पाई चार्ट है। If red part in the following pie chart is forty, what is white part? यदि निम्नलिखित, निम्नांकित पाई चार्ट में लाल भाग चालीस है तो सफ़ेद भाग क्या है? अभी लाल भाग जो है वो वन हाफ है, पूरा जो सर्कल है उसका आधा भाग लाल है। अभी लाल भाग चालीस है तो टोटल लाल भाग कितना आएगा? Red part equal to one half of total area. Red part है forty, forty equal to one half total area, तो total area equal to forty multiply by two. अभी ये टू इधर डिवाइड बाय उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, फोर्टी इंटू टू एटी। तो टोटल एरिया इस सर्कल का कितना आ गया? एटी। अभी वाइट पार्ट कितना है? वन अपॉन एट है, white part one upon eight है। तो वाइट पार्ट निकालने के लिए वन बाई एट को एटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। सो एट टेन ज़ा एटी, तो टेन इज़ द आंसर. तो वाइट पार्ट कितना आएगा? टेन आएगा। तो सेकंड इसका आंसर है, वाइट पार्ट आ गया ten. Observe the following solid shape, which one of the following is the top view of the given solid. निम्न, निम्नांकित ठोस आकार का निरीक्षण कीजिए। निम्न में से कौन सा दिए गए ठोस की ऊपरी सतह का दृश्य है? अगर ये फिगर या ये जो है थ्री डायमेंशनल फिगर है, वो ऊपर से हम देखेंगे तो कैसा दिखेगा? तो इसमें चार ऑप्शन है, तो कैसा दिखेगा ऊपर से? तो इसमें आपका मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकता है कि चौथा दिखेगा क्या, तो ऐसे नहीं, ऊपर से ऐसा फ्लैट दिखेगा। तो जो पहला वाला जो है वो ऐसा दिखेगा ऊपर से अगर हम देखेंगे तो ऐसे चारों भी वो हमें प्लेन दिखेंगे, एक साथ दिखेंगे। तो इसका पहला आंसर है। बाद में which one of the following cost more, two hundred packets of two fifty each, twenty dozens of rupees two two fifty each item. निम्नलिखित में से किसकी लागत अधिक है? दो सौ पचास प्रत्येक पैकेट वाले दो सौ पैकेट, दो सौ पचास प्रत्येक वस्तु के बीस दर्जन।
तो इसमें से वैल्यू किसकी ज़्यादा है, लागत किसकी ज़्यादा है, तो 250 प्रत्येक पैकेट वाले 200 पैकेट, तो एक पैकेट की वैल्यू है दो सौ रुपये, दो सौ पचास रुपये, वैसे 200 पैकेट की आएगी पचास हज़ार रुपये। और 20 डजन यानी 20 मल्टीप्लाई बाय 12 तो 240 आइटम है उसमें सेकंड में, तो 240 इंटू टू फिफ्टी आ जाएगा 60,000। तो इसका आंसर क्या है 2, कि दू, दूसरा ज़्यादा कॉस्टली है, दूसरे को खपत खपत ज़्यादा है दूसरे में, तो दूसरा आंसर है। The sum of one minus one plus one minus one plus one minus one and so on to even number of terms is, यानी one minus one plus one minus one plus one minus one और ऐसे का सम संख्यक पदों तक योग है। अभी सम संख्या लेना है, यानी वन माइनस वन ये भी जीरो आ जाएगा, one minus one plus one minus one ये भी जीरो आ जाएगा। तो हम अगर हम सम संख्या लेते हैं, यानी दो टर्म्स है पहले में, दूसरे में चार टर्म्स है, तीसरे में छः टर्म्स है, तो उसका आंसर जीरो ही आता जाएगा। अगला आठ आठ टर्म लेंगे, दस टर्म लेंगे, तो सबका आंसर जीरो ही आएगा, क्योंकि वो कैंसिल हो जाएगा और जीरो आ जाएगा। तो इसका आंसर जो है वो वन है। तो हमने आज Mathematics कंटेंट के गणित आशय के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न पढ़े। ऐसे और प्रश्न हम पढ़ते रहेंगे। सभी सब्जेक्ट के हम वीडियो बना बना रहे हैं, तो सभी सब्जेक्ट के CTET और TET और सभी जो शिक्षा क्षेत्र में और और क्षेत्र में जो नेट सेट और बाकी क्षेत्रों में भी हम ऐसे महत्वपूर्ण भागों के वीडियो बनाएंगे। तो आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए, तो ऐसे वीडियो आपको मिलते रहेंगे। धन्यवाद।